अनुग्रह लघु मनन में आप सबों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं, उसने एक फिर नए मनन की कड़ी में हम सबों को जोड़ा है। आज के मनन का विषय होगा पूर्ण भरोसा, और इस विषय पर मनन करने के लिए आज जो पद मैंने चुना है वो पाया जाता है पहला थिस्सलुनीकियों, उसका पांचवां अध्याय और उसका चौबीसवां पद। और यहाँ इस प्रकार से लिखा है, तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है और वह ऐसा ही करेगा। मित्र, रिपीट करता हूं, तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है और वो ऐसा ही करेगा। यानी जब उसने बुलाया तो जिन बातों की उसने प्रतिज्ञा की वो उन्हीं बातों को करेगा। मित्र, इस संसार में हम में से हर एक का अनुभव है कि जब कोई हमें बुलाता है या किसी प्रकार का ऑफर देता है या किसी बात का दावा करता है, और जब हम उस पर विश्वास करके उसके पास जाते हैं या उस पर जब हम विश्वास करते हैं तो बहुत बार हमें ये पता चलता है कि उसने जिन बातों को कहा था उन बातों में सच्चाई नहीं है, और जिन बातों के लिए उसने प्रतिज्ञा की थी कि वो ऐसा करेगा वैसा उसने नहीं किया। लेकिन आज इस वचन में जब हम पढ़ते हैं तो एक बड़ी अच्छी बात हमारे सामने आती है, वो ये है कि तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है और वो ऐसा ही करेगा। मित्र, ये उत्साह को बहुत बढ़ाने वाला पद है और विशेष रूप से ये पद उन लोगों को मैं देना चाहता हूं जिनको ऐसा लगता है कि क्या सच में मुझे प्रभु ने बुलाया। बहुत सारे परमेश्वर के सेवक हो सकते हैं जो इस समय इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं, बहुत सारे लोग हो सकते हैं जो इस समय इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि क्या सचमुच परमेश्वर ने जो प्रतिज्ञाएं की उन बातों को क्या वो सचमुच पूरा करेगा। यदि अपने जीवन के अंदर आप इस समय इस शक में हैं, इस संदेह के अंदर हैं, तो मैं कहना चाहता हूं आज का वचन आपके लिए है। तो आइए चलते हैं एक छोटी लेकिन बहुत ही प्रसिद्ध, बहुत ही लोकप्रिय घटना में। इस घटना के बारे में मैंने पढ़ा था। आप में से हर व्यक्ति अमेरिका के नियाग्रा जलप्रपात के बारे में जरूर जानता होगा। नियाग्रा जलप्रपात, आप में से हर एक को ये बात पता होगी कि नियाग्रा जलप्रपात संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा देश की सीमा पर है, यानी दोनों देशों से इस जलप्रपात को देखा जा सकता है। तो मित्र, ये दुनिया के सबसे बड़े जलप्रपातों में से एक है और कहते हैं कि लाखों टन पानी इस जलप्रपात में निरंतर गिरता रहता है। इसको देखना बड़ा ही विहंगम दृश्य को प्रस्तुत करता है। इसको देखने पर रोमांच हो जाता है मेरे प्रियो। बहुत बड़ा ये जलप्रपात है और इसको देखने से सबसे पहले जो भावना मन में आती है वो है भय की भावना। ये बहुत ही ऊंचा और बहुत ही चौड़ा जलप्रपात है। एक बार की बात है कि किसी व्यक्ति ने घोषणा की कि वह नियाग्रा जलप्रपात के ऊपर रस्सी पर चलकर दिखाएगा।
जनता में सनसनी हो गई क्योंकि ऐसी घोषणा कोई मामूली बात नहीं थी। अखबारों में यह इश्तिहार छपा, इस व्यक्ति का दावा अखबारों में छपा कि वो नियाग्रा जलप्रपात के ऊपर रस्सी बांधकर उस पर चलेगा और वो लोगों को अपना शो दिखाएगा। तो मित्र, कहने की आवश्यकता नहीं है, भारी भीड़ जमा हुई। बहुत बड़ी भीड़ थी और भीड़ वहाँ जमा होकर बड़ी उत्सुकता से देख रही थी कि वो आदमी क्या करेगा। तो उस आदमी ने रस्सी बांधी और जलप्रपात के ऊपर चलने लगा। यह दृश्य इतना रोमांचकारी था कि लोगों की साँसें रुक गईं। चलते चलते जब वह दूसरे सिरे में पहुँचा तो ज़बरदस्त तालियों से उसका स्वागत हुआ। उसने चिल्लाकर पूछा, क्या आप विश्वास करते हैं कि मैं अब एक मेज को, को भी उठाकर, यानी एक टेबल को भी उठाकर नियाग्रा जलप्रपात को पार कर सकता हूँ? आपने देख लिया कि मैंने अकेले इस जलप्रपात पर रस्सियों पर चलकर इसे पार कर लिया। अब मैं एक मेज को उठाकर चलना चाहता हूँ। क्या आप विश्वास करते हैं कि मैं ऐसा कर सकता हूँ? भीड़ चिल्लाई, यस you can do. मित्र, उस आदमी ने एक मेज ली, यानी एक टेबल लिया और एक बार फिर से उसको उठाकर रस्सियों पर चलने लगा। रस्सी पर जब वो चलता तो रस्सी कई बार डगमगाती, लोगों की साँसें रुक जाती, लेकिन टेबल को उठाकर वो चलता गया चलता गया और एक बार फिर वो पार हो गया। भीड़ में तो मानो मित्रों जुनून सवार हो गया। वो आदमी अब हीरो बन गया था। भीड़ जय जयकार करने लगी। भीड़ खुशी के मारे तालियाँ बजा रही थी। भीड़ में उन्माद आ गया जब उन्होंने इतने बड़े कार्य को देखा जो कि एक चमत्कार से कम नहीं था। अब उस आदमी ने मुस्कुराकर पूछा, क्या मैं किसी आदमी को उठाकर या मनुष्य को उठाकर नियाग्रा जलप्रपात को पार कर सकता हूँ? बताइए। भीड़ ज़ोर से चिल्लाई, you are a great hero, yes you can, yes you can. उस आदमी ने पूछा, मैं दोबारा पूछता हूँ, मैंने जिस प्रकार से मेज को उठाकर इस जलप्रपात को पार किया, क्या मैं किसी आदमी को उठाकर पार कर सकता हूँ? भीड़ एक बार फिर से जोर से चिल्लाई, you are the great person, you are the great hero, yes you can. उस आदमी ने कहा, तो एक काम कीजिए, आप में से कोई आ जाइए, मैं उसे उठाकर जलप्रपात को पार करना चाहता हूँ। अब तो भीड़ को मानो सांप सूंघ गया और एक आदमी भी नहीं आया। मित्रों, परमेश्वर के साथ हमारा संबंध भी कई बार ऐसा ही हो जाता है। हम सिर्फ गीत गाते हैं, तालियाँ बजाते हैं और जय जयकार करते रहते हैं। हम कहते हैं, हाँ प्रभु तू कर सकता है, तू महान है, yes God you are the God of impossible things. लेकिन सच में जब परमेश्वर हमको इस्तेमाल करना चाहता है और जब वो बुलाना चाहता है, जब वो कहना चाहता है मैं तुमको लेकर चलूंगा, तुम्हें घबराने की आवश्यकता नहीं है, तो हम पीछे हट जाते हैं क्योंकि हम पर सांसारिकता हावी हो जाती है। हमें डर लगने लगता है कि पता नहीं क्या होगा।
मालूम नहीं जो कुछ परमेश्वर ने कहा है वो होगा भी या नहीं होगा। मित्र, मूसा ने भी ऐसा ही व्यवहार करके कहा था जब उसको परमेश्वर ने इसराइल को छुड़ाने के लिए बुलाया था। व्यवस्था विवरण चौंतीस उसके दस में आपको इस बात का वर्णन मिल जाएगा मेरे प्रियो। और यहाँ एक बात को हम देखते हैं कि मूसा को जब उसने बुलाया तो उसने कहा, यानी मूसा ने कहा, मैं नहीं जा सकता। बार बार मूसा ने कहा, मैं नहीं जा सकता, मैं बोलने में भद्दा हूँ, लोग मेरी बातों पर विश्वास नहीं करेंगे। उसने दस प्रकार के बहाने बनाए, लेकिन मित्रों, वचन बताता है कि जब उसने परमेश्वर का हाथ थाम लिया तो परमेश्वर ने उसे वो बना दिया जो महानतम है। व्यवस्था विवरण चौंतीस और उसके दस में इस बात का वर्णन हमको मिलता है और वचन बताता है कि उसके तुल्य इसराइल में कोई नबी नहीं उठा। मित्र, याद रखें, परमेश्वर असंभव कार्यों का परमेश्वर है। He is the God of impossible things. और यदि उसने हाथ पकड़कर बुलाया है तो विश्वास करें वो कभी हमें गिरने नहीं देगा। भजन संहिता 121 उसके एक से तीन में इस प्रकार से लिखा है, वो तेरे पांवों को टलने ना देगा, तेरा रक्षक कभी ना ऊँघे। मेरे मित्रों, ट्रेन के जो ड्राइवर्स हैं वो ऊँघ सकते हैं, संसार के जो पहरेदार हैं वो ऊँघ सकते हैं, जो रक्षक हैं, जो पहरेदार हैं, उनको नींद आ सकती है, लेकिन मैं धन्यवाद करता हूं हमारा रक्षक जो हमारा परमेश्वर है वो ना ऊँघता और ना सोता है। तो आइए अब मनन को समाप्त करते हैं कि जिस व्यक्ति के बारे में हमने पढ़ा, जिस व्यक्ति के बारे में हमने अभी सुना, ये तो एक मात्र मनुष्य था। ये घटना 18वीं शताब्दी की है और वो व्यक्ति फ्रांस का था। तो मैं कहना चाहता हूँ कि जिस व्यक्ति ने नियाग्रा को चलकर पार किया था वो तो मनुष्य था। जिसने नियाग्रा में मनुष्य को बुलाया था वो तो मनुष्य था, लेकिन यहाँ तो परमेश्वर है जो आपको बुलाता है। पहला थिस्सलुनीकियों पांच उसके चौबीस में इस प्रकार से लिखा है, तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है। जी हाँ, जो मनुष्य से नहीं हो सकता वो परमेश्वर से हो सकता है। तो आइए आज यदि वो हमें बुलाता है तो हम आनाकानी ना करें, लेकिन अपने हाथ को बढ़ा करके कहें, प्रभु मैं तैयार हूं, मेरे हाथों को थाम और मुझे लेकर के वहां चल जहां तू मुझे लेकर के जाना चाहता है। हम में से हर एक को परमेश्वर बहुतायत के साथ आशीष दे। आमीन। और फिर से आमीन।